नमस्कार में उप्रिया बिहारी नियूज में आपका स्वागत है चलि जानते हैं बिहार के अब तक की बड़ी खबर को बिहार में जीवी का दीदियों ने लगाई LED बल्ब की फैक्टरियां COVID-19 के स्माहॉल में जीवी का दीदियों ने अपने उद्यों को हर स्तर पर बढ़ाया है इस इक्रम में अब जीवी का दीदियों ने LED बल्ब की फैक्टरिया लगाई है इतना ही नहीं सरकार ने भी जीवी का दीदियों की मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाया है जिसके तहत सरकार ने इस फैक्टरि के लिए डोभी में 18,000 वर्ग फूट जमीन और भवन भी दे दिया है अगले महीने से यहां 9 वाट के LED बल्ब का उत्पादन शुरू हो जाएगा खास बात यह है कि अबल्ब बाजार में प्रचलित अन्य ब्रांडों के बल्ब से काफी सस्ती होगी और टिकाओ होने की उमीद जताई गई है अधिकारियों की माने तो इस बल्ब की की बत महस साथ रुपे तैकी गई है और तीन साल की वारंटी भी देने की बात कही गई है यह सस्तावल अन्य प्रचलित ब्रांडों के मुकाबले बाजार में भी जल्द स्थापित हो जाएगा इसके साथ ही बल्ब बनाने की मशीन आ गई है ट्रायल का काम पूरा कर लिया गया है जिसके तहट 27 कामगरों महिलाओं को ट्रेन भी कर दिया गया है जिसके बाद 5,000 बल ग्रोजाना बनाने का लक्ष पूरा किया जाएगा नियोजे सिक्षकों के अंतर जुला तबादले की गाइडलाइन जल्द होगी तैयार बहार में सरकारी स्कूल में काम करने वाले लगभग 3,5,5 लाख नियोजे सिक्षकों और पुस्तकाले अध्यक्षों को राज्यमंत्री मंडल द्वारा नई सेवाशर्थ को ले करके सरकार की तरप से मंजूरी दे दी गई है जिसके बाद अब उन्हें स्थानांत्रन में भी खास छूट मिलने वाली है खासतोर से दिव्यांगो और महिलाओं से जल्दी अंतर नियोजन एकाईयों में स्थानांत्रन को ले कर आवेदन इस महीने के अंतर तक ही मांगे जाने क्या सार है हाला कि इसके साथ ही विस्ट्रिदिशा निर्देश तयार करने होंगे राजय मंत्री मंडल ने सेवाश्रत सुधार के लिए गठित कमीटी के अनुशंसा पर नियोजन सिक्षो को और पुस्तकाला अध्यक्षो को एकचित तबादले का भी प्रावधान दिया है जिसके तहट उसके लिए विस्ट्रिद दिशा निर्देश तयार करने होंगे प्लाजमा डोनेट करने के लिए सामने आए है मिली जानकारी के नुसार अब तक कुल मिला कर 190 लोगों ने प्लाजमा डोनेट किया है लगभाग 120 मरीजों का प्लाजमा भी चुढ़ाया जा चुका है Covid-19 के मौडरेट मरीजों में प्लाजमा ठेरپी काफी हद तक कारगर साबित हुई है पर ताइंस में Covid-19 के नोडल ओफिसर डॉक्टर संजीग कुमार का कहना है कि Covid-19 से 70 फेस के मौडरेट मरीजों में प्लाजमा ठेरपी कारगर साबित हुआ है जो इसके बाद पारस HMIR Hospital IGIMS में डोनेशन की विवस्था पूरी हो गई है सुशान सिंग राजपूत के मामले में ओकात वाले बयान पर DGP गुपतेशर पांडे ने दी सफाई और रिया चकरवर्ती का ऐसा कद नहीं है कि वो बिहार के मुख्यमंत्र नितिश कुमार पर कोई कमेंट कर सके उसे नहीं भूलना चाहिए कि वो सुशान सिंग राजपूत के मामले में नामजद संदिग्ध है जो केस मेरे पास था और अब CBI के पास है डीजीपी ने आगे कहा कि अगर कोई राजपूतिक नेता बिहार के मुख्यमंत्री पर टिप्पणी करता तो मैं इस पर टिप्पणी करने वाला कोई नहीं होता लेकिन अगर कोई संदिग्ध बिहार के मुख्यमंत्री पर कुछ बेबुनियाद टिपणी करता है तो यह आपती जोनक है रिया चक्रवर्ती के टिपणी अनुचित थे स्वास्ते वभाग के तरब से संक्रमितों के पेश्वे के आधार पर जारी किया गया आंकड़ा स्वास्ते वभाग ने राज्य के संक्रमित मरीजों के पेश्वे के आधार पर आंकड़ाताय किया है जिसके तहट संक्रमित में 7.7 प्रतिशत यानी 7000 से अधिक डॉक्टर और स्वास्ते कर्मी का नाम शामिल किया गया है मार्च के अंतिम सब्ता में कोबिड-19 की जांच शुरू होने के बाद मही में सबसे अधिक प्रवासी श्रमिक भिहार आए थे स्वास्ते वभाग ने पेशे के आधार पर बना कर उन्हें चिर्णित किया है वबाक्री तरफ से जारिक है कि आंकडू के नुसार मरीजों में लॉकडाउन के दौरान सेर को पर तैनात रहे दो प्रतिशत पुलिसकर में संक्रमित हुए हैं इसके लावा एक प्रतिशत क्रिशी शर्ष्रमिक, छे प्रतिशत घरेलू महिलाएं तीन प्रतिशत में सबजी और फल्विक्रेता, वहांचालक और बिजरी मक्यानिक है वहीं दो प्रतिशत लोग आवशक वस्तों के कारोबार से जुरेवे हैं जबकि सरकारी नौकरी करने वालों में संक्रमन का प्रतिशत एक दर्च किया गया है वहीं प्राइवेट नौकरी करने वालों में तीन फीज़ी के करीब संक्रमन पाए गया है आगामी विधानसभा चुनाव से पहले 1500 सीट पर राजद उमिद्वार को उतारने की हो रही है तैयारी बिहार विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच सियासी हलचल भी तेज हो गई है गटबंदन से जुड़ी पार्टियों के भी सीट बटवारे को लेकर पॉलिटिक्स का खेल चालू हो गया है महागटबंदन का सीट शेरिंग को लेकर चुपी का इस बात का अंदाजा है कि पार्टियों की प्लानिंग कुछ अलग देखने को मिलने वाली है जिसकी बाद महागटबंदन को लीड करने की घोशना करने वाले तेजस्वी आदव ने सीट बटवारे को लेकर चुपी साथली है तेजस्वी आदव पूरे जोर शोर से चुनाव की तयारों में जुटके हैं जिसके बाद इस बार कॉंग्रिस भी यही चाह रही है कि उसे उस ज्यादा सीट मिले मांजी का महागटबंदन से निकलना भी तैमाना जा रहा है जानकारों की माने तो राज़त सीधे तोर पर सहयोग से बात नहीं कर रही है गार्ड की सतर्कता की वज़े से तूटे एक्सल बॉक्स के साथ बाल बाल बची ब्रह्मपुत्र मेल बुधवार के शाम दिली से डिब्रुगर जाने वाली ब्रह्मपुत्र मेल एक्स्ट्रेस बाल बाल बची है जिसके बाद ट्रेन भागलपूर जंक्शन पहुंची तो कुछ एक्सल को बदल कर नया कोच लगाए गया जिसके बाद ट्रेन को डिब्रुगर के लिए रवाना किया गया बताया जा रहा है कि ट्रेन के स्लीपर कोच SN के पहिये एक्सल का नेटवर्क वॉक्स रूट गया था बॉक्स फिर से खुल गई थी और फिर बॉक्स को चेंज करने की नौबत आ गई और इसके तूटने की आवाज गार्ड एके गुपता को भी सुनाई दी थी उन्होंने फॉरण लोको पाइलेट से संपरकिया जिसके बाद सूचना भागलपूर स्टेशन और क्यारिज जिसके बाद ट्रेन के भागलपूर पहुँचते ही टूटे एकसल बॉक्स कोच को हटा करने या कोच लगाए गया। नहीं किया था पटना से इस मामले की जांच करने मुंबई गई SP City विनेतिवारी को कॉरिंटाइन कर दिया गया। इसके बाद मुंबई पुलिस BMC के साथ मिलकर SIT में श्रामिल चार अनिपुलस कर्मियों को भी तलाशने लगी ताकि उन्हें भी कॉरिंटाइन किया जा सके। गादी सेतु के पुर्वी लेन पर 20 अगस्त से वाहनों के परिचालन पर नगाई जाएगी रोक। ओवर्लोडिंग पर बुरी तरीके से रोक लगा दी गई है। इसके बाद इस सम्मंद में जुलाधिकारी कुमार रवी ने आदेख जारी कर दिया है। साथ ही DTO और SDO को दिशान इर्देश जारी करते वे कहाई कि महात्मा गादी सेतु पर पूर्वी लेन में वाहन संचालित नहीं होगी। इसके लिए परियाप्त व्यवस्ता करनी जरूरी है साथ ही पस्चमी लेन में वाहनों के परिचालन में परिशानी ना हो इसके लिए पलिस बल की तैनाती भी कर दी गई है। पंचायतों में बार की संभावना बढ़ गई है जिसकी वज़े से मानस, पानापूर और हेतंपूर में सोनुसूता में गंगा का पानी प्रवेश करने लगा है जिसके साथ ही वहां के लोग काफी परिशाना जरार है। प्रावीन कुमार द्वारा दायर याचिका पर वीडियो कॉंफरेंसिंग में सुनवाई के दौरान इस पर फैसला सुनाया है। इस मामले में याचिका करताओं के वकील विश्वजीत मिश्रा नहरा याचिका करताओं के मामले में अदालत ने 30 जून 2016 को एक सुनवाई में कहा था कि उच्छ डिग्री उक्त मामले में बाहधक नहीं होगी लेकिन उच्छ डिग्री होने के चलते इनके मामले में विचार नहीं किया जाएगा आपको बता दे विग्यापन के अनुसार लाब टेक्निशन के पत्पर न्युक्ति के लिए MLT डिप्लोमा योगता रखी गई है प्राइवेट अस्पतालों में COVID-19 जाच की इलाज की दर होगी तै प्राइवेट अस्पतालों द्वारा मरीज से मनवाने धंग से पैसे आठने के मामले के बाद राजय सरकार ने यह फैसला लिया है कि COVID-19 का इलाज जिन भी प्राइवेट अस्पतालों में किया जाएगा COVID-19 के इलाज की दर तै कर दी जाएगे इसके साथ ही स्वास्तविभाग ने प्राइवेट अमरित ने यह भी कहा है कि वो किसी भी हाल में COVID-19 के नाम पर प्राइवेट अस्पतालों को मनमानी नहीं करने देंगे आपको बता दे इलाज की दर तै करने की जिम्मदारी DM को दी गई थी पर अब तक COVID-19 इलाज का रेट तै नहीं हो पाया था लेकिन आप स्वास्तविभाग इस पर गंभीरता से विचार कर रही है COVID-19 से जानकवाने वाले 12 लोगों के आश्रितों को सरकार ने दी आर्थिक मदत COVID-19 से जानकवाने वाले 12 लोगों के आश्रितों को सरकार ने अपने बादे नुसार 4-4 लाग रुपे की राशी मोहया करवाई है जिसके तहट सहायता राशी के लिए सम्मनित SDO, CO या अपर्समाहरता आपदा से संपर्क भी किया जा सकता है जुलाप्रसाश्री ने COVID-19 से जानकवाने वाले 12 लोगों के परिजनों के बीच बुद्धवार को 4-4 लाग के सहायता राशी का वितरन किया है दियम कुमार रवी ने कहा है कि सभी SDO और CEO को अंजुलावार क्याम लगाकर सहायता राशी के भुगतान करने का निर्देश दी आ गया है अब तक 31 लोगों के राशी को यह राशी सौब दी गई है इसमें पटना सदर अनुमंडल के 14 पटना सिटी के 11 दानापुर के 3 मसोड़ी के 2 और 12 के एक आश्रित शामिल है सदर SGO तने सुल्तानिया ने कहा है कि जानगवाने वाले जैराम शर्मा की आश्रित बच्ची देवी जेंद्र प्रसाद के मृदुला देवी, सीता चौधरी के आश्रित कलावती देवी, राकेश कुमार सिंग के आश्रित रिंकु कुमार समेत कई लोगों को यह चेक सौप दिया गया है आपको बता दे पतनेबार मंतरी नंदकिशो यादव ने आठ लोगों के आश्रित को 4-4 लाग का चेक सौपा है सुषान सिंग राजपूत की संपत्ती पर पिता ने जटाया दावा, सुषान सिंग राजपूत की संपत्ती पर पिता ने अब अपना दावा जटाया है जिसके तहत उन्हों ने कहा है कि पूरी संपत्ती पर सिर्फ और सिर्फ मेरा ही अधिकार है सुशान्त के पिता केके सिंग ने प्रेस बयान जारी करते वे कहा कि मैं सुशान्त का आधिकारीक रूप से वारिस हो सुशान्त के पिता के बयान को प्रेस में जारी करते वे यह साफतोर पर एक नोट में भी लिखा गया है कि सुशान्त ने अपनी जिंदगी में जिन वकीलों की और प्रफेशनल्स को लखा था उनकी सेवाएं ले रखी थी कानूनी वारिस होने के चलते अब उनकी सेवाएं करता हूँ अब ना मेरी सेहमती के कोई भी वकील सिये या फिर अन्य को सुशान्त की संपत्ती पर रिप्रेजेंट करने का हख मिलेगा क्यूंकि हाली में कुछ वकील मीडिया के सामने आ करके सुशान्त राजपूत के वकील होने का दावा कर रहे थे इन लोगों ने खुद के सवाल के और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके अनुसार प्राइवेट अस्पतालों में कोवर्ट-19 इलाज के लिए एक फिक्स्ट रेट तैय करने का फैसला कितना सही है अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बिहार की बड को दबारा ना भूले धन्यवाद